नमस्कार मित्रों, श्री राधे। आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा चैनल Jyotish Panchang. मैं अंशुल त्रिपाठी, आपका ज्योतिषविद एवं वास्तुशास्त्री। मित्रों, साल में एक ऐसा भी दिन होता है जिस दिन चंद्रमा का दर्शन नहीं करना चाहिए। कहा जाता है अगर आपने इस दिन चांद को देख लिया तो आपको कोई न कोई आरोप लगेगा। और ख़ास तौर से उन लोगों को तो मैं विशेष तौर से सावधान करना चाहूँगा जिनकी कुंडली में लांछन योग हो, अर्थात शुक्र मंगल साथ में हो या बारहवें या आठवें घर से लग्न और शुक्र मंगल का संयोग बन रहा हो। इस स्थिति में जातक को लांछन लगने की संभावना सबसे ज़्यादा रहती है। तो मित्रों, सन 2021 में वो कौन सी तिथि है, वो कौन सी अंग्रेजी अनुसार डेट है जिसमें आपको चंद्र दर्शन नहीं करना है। हम पंचांग लेकर आपके सामने आए हैं, आपको बताते हैं कौन सी डेट है और कौन सी तिथि है। भाद्रपद शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि, जिस दिन गणेश जी का जन्म हुआ था, उसी दिन चंद्रमा का दर्शन करना निषेध बताया गया है शास्त्रों के अनुसार। आपको हम बताएंगे भी कि इसकी कहानी क्या है और क्या करें जिससे आपको इसका दोष मिट जाए। तो सबसे पहले हम आपको डेट बता दें, 10 सितंबर, पंचांग के अनुसार 10 सितंबर 2021 को आपको चंद्रमा का दर्शन नहीं करना है। 10 सितंबर 2021 दिन शुक्रवार रहेगा, तिथि चतुर्थी रहेगी। इस दिन चांद का दर्शन करना श्रेष्ठ नहीं माना जाता है। अब हम आपको बताते हैं कि इसकी पौराणिक कथा क्या है और इसका उपचार क्या है। जो इसकी पौराणिक कथा है, इसी को सुनना ही इसका उपचार है। अगर किसी ने भूल से भी इस चांद को देख लिया तो वह भगवान श्री कृष्ण की शमंतक मणि से जुड़ी हुई कहानी को अगर सुनता है तो इससे जो आरोप लगने की संभावना है वह कम और समाप्त हो जाती है। तो मित्रों, आइए हम लोग सुनते हैं भगवान श्री कृष्ण से जुड़ी हुई यह कहानी। सत्यजीत यादव नाम का एक आदमी था। उसने सूर्य की उपासना की। सूर्य उनके ऊपर प्रसन्न होकर उनको शमंतक मणि प्रदान किए। भगवान श्री कृष्ण के सामने यह मणि जब आई और उस मणि की बड़ी प्रशंसा उन्होंने सुनी तो भगवान ने एक बार इच्छा जाहिर की, यह मणि मुझे अच्छी लगी। लेकिन सत्यजीत ने अप, अपनी मणि को भगवान श्री कृष्ण को न देकर प्रसेनजीत नाम के अपने भाई को प्रदान कर दी। भाई उस मणि को लेकर जंगल में शिकार करने के लिए निकल गया। जंगल में वहां पर एक शेर मिला। शेर ने भाई को मार डाला।
उसी समय जामवंत जी, जो भगवान राम के समय में थे, वे एक गुफा में निवास करते थे। उन्होंने इस घटना को देखा तो उन्होंने शेर को मारकर उस मणि को अपने कब्जे में कर लिया। जब प्रसेनजीत का आना नहीं हुआ नगर में, तो उनके भाई सत्यजीत ने पूरे समाज में ये घूम घूम के बात कहनी शुरू कर दी कि भगवान श्री कृष्ण ने उनके भाई को मरवाकर मणि अपने हाथ में ले ली। भगवान के ऊपर जब यह आरोप लगा, लांछन लगा, और भगवान ने उसी बार चतुर्थी का चांद देखा था और उनके ऊपर यह आरोप लगा, तो भगवान श्री कृष्ण ने अपनी कुछ सेना की टुकड़ी को लेकर जंगल में ढूंढने के लिए निकल पड़े। जंगल में जब वो निकले तो देखा कि एक स्थान पर शेर के कुछ निशान पड़े हुए थे, शेर मरा हुआ पड़ा था और साथ में प्रसेनजीत भी वहीं पर मरा था। लेकिन जामवंत जी एक रीछ थे, उनके पैरों के निशान एक गुफा की तरफ जा रहा था। भगवान श्री कृष्ण ने अपने सैनिकों से कहा कि आप लोग मेरा 21 डेज, 21 दिन का इंतजार करिएगा, उसके बाद अगर मैं गुफा से बाहर ना निकलूं तब आप लोग गुफा में प्रवेश करिएगा। भगवान सभी चीज़ों को जानने वाले हैं, अंतर्यामी हैं। उन्होंने यह लीला की। वह गए और वहाँ पर देखा जामवंती जी, जो जामवंत की कन्या थी, वह उस मणि से खेल रही थी। भगवान श्री कृष्ण ने जब मणि लेने की बात की तो जामवंती जी डर गईं और अपने पिता से जाकर उन्होंने ये बात कही कि कोई आया है। तो जामवंत जी ने उनसे युद्ध किया, मल्लयुद्ध किया। मल्लयुद्ध लंबा चला और जब जामवंत जी उनसे पराजित नहीं हुए, थक गए, अंत में भगवान श्री कृष्ण ने एक मुष्टक का प्रहार किया। एक मुट्ठी से अपने भगवान भक्त को जब उन्होंने मारा और उनको मूर्छा आई, तब उन्हें याद आया कि भगवान राम ने जाते जाते कहा था कि अगले जन्म में मैं आपसे मल्लयुद्ध करूंगा और आपको इसी रूप में दर्शन प्रदान फिर से करूंगा। जामवंत जी को यह बात याद आती है। भगवान श्री कृष्ण से वो निवेदन करते हैं कि आप अपने उसी रूप का मुझे दर्शन दीजिए और मुझे गति प्रदान करिए, जो मेरी बिटिया है आप उसको स्वीकारें। और समंतक मणि उन्होंने उनको दहेज में प्रदान कर दिया। तब तक 21 दिन बीत चुका था। सेना आई, सेना समझ गई सारी स्थितियां। भगवान मणि और जामवंती के सहित द्वारिकापुरी में वापस आए और उन्होंने मणि को वापस कर दिया।
तो यह लांछन चतुर्थी के चांद को देखने से भगवान श्री कृष्ण को लगा था कि उन्होंने मणि की चोरी की है। मित्रों, इस कहानी को सुनने मात्र से कहा जाता है कि जिन्होंने चांद देखा है तो वह अगर इस कहानी को पूरे भाव से सुनते हैं तो उनके ऊपर जो लगने वाला आरोप है वह नहीं लगेगा। और ख़ास तौर से वो लोग बचे रहें जिनकी कुंडली में यह योग है। कुंडली में अगर योग बनता है तो मैंने बहुत बार देखा है लोगों को चारित्रिक या आर्थिक या सामाजिक कोई न कोई आरोप लगता रहता है। मित्रों, अगर आपको कुंडली दिखानी है, अपने वास्तु के बारे में जानकारी लेनी है, तो दिए नंबर पर फ़ोन करके आप हमसे बात कर सकते हैं। हमारी वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने मित्रों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। नमस्कार, श्री राधे।
उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा, तो इसे लाइक करना ना भूलें। ज्योतिष और पंचांग से जुड़ी जानकारी हम आपके लिए लाते रहेंगे, तो आपके अपने YouTube channel Jyotish Panchang को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन लगातार मिलती रहे।